हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru Academy में। मैं मनु वर्मा आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भारत के pramukh darre। भारत के pramukh darre एक ऐसी Trick के माध्यम से कराऊंगा दोस्तों कि आप कभी लाइफ में भूल ही नहीं सकते। गारंटी देता हूं दोस्तों कि आप कभी भी लाइफ में नहीं भूलोगे। लेकिन दोस्तों आपने देखा होगा, मैं पूरे भारत की बात कर रहा हूँ, पूरे भारत में ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं होता जिसमें bharat ke darre से क्वेश्चन नहीं आता। हर एग्ज़ाम में दोस्तों एक ना एक क्वेश्चन तो हर एग्ज़ाम में आता है। दोस्तों मान लीजिए अगर आज हमने एक ही नंबर पक्का कर लिया तो कम से कम एक नंबर तो पक्का हो गया ना दोस्तों। तो वीडियो को कंसंट्रेट के साथ देखना है और Trick ऐसी होगी एकदम से माइंड में सेट हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो। अगर कर लिया है सब्सक्राइब तो बेल आइकन को प्रे-, प्रेस कर दीजिए दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यही देख लेना चाहिए हमें कि दर्रा क्या होता है। तो इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि आपने देखा होगा कि दो पहाड़ियां होती हैं और दो पहाड़ियों के बीच से एक रास्ता जाता होता है, तो वही रास्ता आपका दर्रा कहलाता है, जो किसी अन्य देश से जाकर मिलता है तो उसे ही दर्रा कहते हैं। तो दो क्वेश्चन तो यहाँ से ये देख लेंगे, उसके बाद हम Trick पर चलेंगे दोस्तों, और मतलब जितने स्टेट है स्टेट वाइज हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो ये पता होना चाहिए कि यहाँ से क्वेश्चन आता है कि भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है, तो आप कहोगे काराकोरम दर्रा है दोस्तों। उसकी ऊंचाई कितनी है, तो 5624 मीटर उसकी ऊंचाई है। नाम क्या है, काराकोरम दर्रा दोस्तों उसका नाम है। अब दोस्तों एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि श्रीनगर को लेह से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है, तो जोजिला दर्रा। कौन सा दोस्तों, जोजिला दर्रा। इसको ध्यान रखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये दो क्वेश्चन, ठीक है। अब चलते हैं दोस्तों हमारे स्टेट वाइज। अब सबसे पहले दोस्तों हम देखते हैं महाराष्ट्र। जब हम महाराष्ट्र की बात करते हैं तो दोस्तों महाराष्ट्र की एक बहुत ही शानदार Trick है। Trick क्या है दोस्तों, मोहे थाली भर दो। अरे दोस्तों इससे सिंपल क्या होगा यार, मोहे थाली भर दो। अब क्या हुआ, भूख लगी है तो तुम अपनी मम्मी से कहते हो, माँ जी से कहते हो कि माँ जी मोहे थाली भर दो। तो मोहे मोहे से मोहे से क्या हो जाएगा दोस्तों आपका महाराष्ट्र। मोहे से क्या है महाराष्ट्र। थाली से क्या हो जाएगा दोस्तों थालघाट दर्रा, थालघाट दर्रा। और आपका भर से क्या हो जाएगा दोस्तों भोरघाट। क्या हो जाएगा भोरघाट दर्रा। तो आपके यानी कि जो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में कितने दर्रे हैं, तो आप कहो दो दर्रे हैं। पहला कौन सा, थालघाट दर्रा और भोरघाट दर्रा। ये ध्यान रखिए, मोहे थाली भर दो। भूख लगी मम्मी से क्या कहोगे, मोहे थाली भर दो। अब देख लीजिए थाली का चिन्ह आपके माइंड में एकदम से आ जाएगा। जब भी आप इस क्वेश्चन को देखोगे ना, जब भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन को देखोगे तो आपके माइंड में अचानक से ये थाली आ जाएगी। तो बस ध्यान रखना है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है दोस्तों, एकदम मस्ती के साथ पढ़ते जाना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला हमारा है दोस्तों सिक्किम।
सिक्किम की जब हम बात करते हैं तो क्या कहते हैं दोस्तों, सिकंदरनाथ जलेबीला। क्या दोस्तों, सिकंदरनाथ जलेबीला, सिकंदरनाथ जलेबीला। अब दोस्तों सिकंदरनाथ जलेबीला, अब यहाँ पर देख लीजिए, सिकंदर नाम का कोई व्यक्ति है, उससे तुम क्या कहते हो, अरे सिकंदरनाथ जलेबी तो लेके आ। तो क्या है दोस्तों, सिकंदर से क्या हो जाएगा आपका सिक्किम, यानी कि पहला वर्ड आपका क्या है जो राज्य को डिनोट करता है, ठीक है। तो आप इसको ध्यान रखिए, ये सिक्किम, सिकंदर से हो जाएगा सिक्किम, नाथ से क्या हो जाएगा दोस्तों, तो नाथुला दर्रा, नाथ से नाथुला दर्रा और जलेबी से जेलेपला दर्रा। तो दोस्तों कुछ नहीं करना है, बस सिंपल सी चीज याद करनी है, क्या, सिकंदर नाथ जलेबी ला, सिकंदर नाथ जलेबी लेके आ, भूख लग रही है यार, जल्दी से लेके आ। तो बस नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा, यानी कि नाथ से नाथुला दर्रा और जलेबी से जेलेपला दर्रा। बस जलेबी ध्यान रखिए, आपके माइंड में चीज़ें सेट हो जाएंगी ऑटोमेटिक, आपको समझ भी नहीं आएगा फिर भी चीज़ें सेट हो जाएंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों, अगली हमारी Trick है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश की बहुत ही सिंपल Trick है। Trick क्या है दोस्तों, आपने देखा होगा हिमाचल प्रदेश क्या है, पूरा हिमालय पर है। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं, हिमालय पर बड़ी छिपकली रहती हैं, हिमालय पर बड़ी छिपकली रहती हैं। अब भैया वहाँ पे जब क्या होगा, हिमालय पे मतलब क्या है, जंगल वगैरह हैं बहुत ज़्यादा, तो बड़ी बड़ी छिपकली होंगी बहुत। अब बड़ी छिपकली हैं तो बस यही Trick बना ली हमने कि हिमालय पर बड़ी छिपकली रहती हैं। तो इसमें क्या है दोस्तों, बड़ी से हम क्या रिलेट करेंगे, बड़ी से हो जाएगा दोस्तों बड़ा लाचा दर्रा, बड़ी से बड़ा लाचा दर्रा, और छिपकली से क्या हो जाएगा, सिपकीला दर्रा, और रहती से क्या हो जाएगा, रोहतांग दर्रा। तो हिमाचल प्रदेश के दर्रे आप याद कर लीजिए, बड़ी से क्या हो जाएगा, बड़ा लाचा दर्रा, छिपकली से सिपकीला दर्रा, रहती से रोहतांग दर्रा। बस सिंपल सी चीज याद हो गई यार। क्या है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश की Trick क्या है, तो हिमालय पर बड़ी छिपकली रहती है। आप छिपकली भी देख लीजिए, हिमालय पर बड़ी छिपकली रहती है, देखिए कितनी डेंजर छिपकली है। तो आपको बस यही याद रखना है कि हिमालय पर बड़ी छिपकली रहती है। चीज़ें माइंड में सेट हो चुकी हैं दोस्तों आपके, ठीक है, आपको पता भी नहीं चला। तो चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, अगली Trick क्या है हमारी केरल की। अगली Trick है हमारी दोस्तों केरल की Trick है। अब केरल की Trick क्या है दोस्तों, आप इसको देख लीजिए, यहाँ पे थोड़ा इसको मतलब मिसप्रिंट हो गया है ये वाला, तो इसको ध्यान रखेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है केरल की Trick है कि करेला पालक सोयाबीन खाओ, करेला पालक सोयाबीन खाओ। तो करेला से क्या हो जाएगा दोस्तों, केरल, करेला से केरल, पालक से पालघाट दर्रा, पालक से पालघाट दर्रा, और सोयाबीन से सोनघाट दर्रा। बस दोस्तों कितना सिंपल है यार, इससे ज़्यादा सिंपल बताओ कहाँ से लेकर आऊँ।
बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है, आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी मिस मत करिए और एकदम कंसंट्रेट के साथ देखिए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे ध्यान रखिए, केरल की Trick क्या है, करेला पालक सोयाबीन खाओ, यानी कि पालक से क्या हो जाएगा, पालघाट दर्रा, और सोयाबीन से सोनघाट दर्रा। अब चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए मैंने इसकी भी मतलब आपके लिए फ़ोटो दी हुई है। फ़ोटो से क्या होता है, चीज़ें आपके माइंड में सेट हो जाती हैं। आप जब भी इसको ध्यान करेंगे तो आपके माइंड से में पालक और सोयाबीन अचानक से आ जाएगी। सर ने यहाँ पे पालक और सोयाबीन बताया था, तो अचानक से चीज़ें आपके माइंड में सेट हो जाती हैं। तो चलिए अगली Trick देखते हैं दोस्तों। हमारी अगली Trick है जम्मू कश्मीर। अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए क्या है दोस्तों कि जम्मू कश्मीर की एक Trick है, कश्मीरी बाज का पंजा बहुत जोशीला, कश्मीरी बाज का पंजा बहुत जोशीला। अब दोस्तों बाज तो देखा है आपने कितना डेंजर होता है, बहुत डेंजर होता है, चीज़ों को खा लेता है, छोटे मोटे जानवर मतलब जो छोटे मोटे पशु पक्षी होते हैं उनको खा लेता है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, कश्मीरी से क्या हो जाएगा, कश्मीर, कश्मीरी से आपका कश्मीर को रिलेट करता है कि कश्मीर के हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखें बाज, बाज से क्या हो जाएगा, बुर्जीला दर्रा, क्या हो जाएगा, बुर्जीला दर्रा। और का से क्या हो जाएगा, काराकोरम दर्रा, क्या हो जाएगा दोस्तों, काराकोरम दर्रा। और पा से ये आपका पंजा से क्या हो जाएगा, तो पीर पंजाल दर्रा, पीर पंजाल दर्रा। और बहुत से क्या हो जाएगा, बनिहाल दर्रा। और आपका जोशीला से क्या हो जाएगा, जोजिला दर्रा। दोस्तों बताओ, बहुत ही सिंपल है, आप बस चीज़ों को कंसंट्रेट के साथ देखिए। और आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को दो बार देख लीजिए, एक बार देखिए, एक बार देखने के बाद आप एक बार उसको रिवाइज कर लीजिए। आप कभी भी लाइफ में आपका एक नंबर का क्वेश्चन तो कभी गलत नहीं होगा, आपका एक नंबर तो आज पक्का करा कर ही जाऊँगा मैं। तो कश्मीर का Trick क्या थी कि कश्मीरी बाज का पंजा बहुत जोशीला, यानी कि बाज से बुर्जिल दर्रा, का से काराकोरम दर्रा, पा से पं, मतलब पंजा से पीर पंजाल, और बहुत से बनिहाल, जोशीला से जोजिला। अब दोस्तों अगली Trick देखते हैं। अगली Trick है हमारी उत्तराखंड की। क्या है दोस्तों, उत्तराखंड की है दोस्तों। अब उत्तराखंड की Trick देख लीजिए, बहुत ही जबरदस्त है। Trick क्या है, उत्तरी निशा मनाली में, उत्तरी निशा मनाली में। अब निशा है कोई, ठीक है, अब वो क्या करती है, मनाली में उतरती है जाके, मतलब हेलीकॉप्टर से जाती है और मनाली में उतरती है। बस सिंपल सी Trick है यार कि उत्तरी निशा मनाली में। अब यहाँ पे देखें निशा से क्या हो जाएगा, तो नीति दर्रा। निशा से क्या आप रिलेट करोगे, तो नीति दर्रा, मना से माना दर्रा और ली से लिपुलेख दर्रा। बस यार सिंपल हो गया। अब यहाँ पे इसको देख लीजिए कितना सिंपल है, इससे ज़्यादा सिंपल कहाँ से लेके आऊँ। तो चलिए अगला देखते हैं दोस्तों। अगला है अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश वाला ये बहुत ही सिंपल है यार। यहाँ पर देख लीजिए एक अरुण नाम का व्यक्ति है, क्या नाम है उसका, अरुण, अरुण याग्निक। तो अरुण याग्निक बम डिफ्यूज करो। हम कहते हैं यार कहीं पे बम लगा हुआ है, हमारा दोस्त है एक, वो बम डिफ्यूज कर लेता है, उसका नाम क्या है, अरुण याग्निक, ठीक है। तो हम उससे कहते हैं अरुण याग्निक बम डिफ्यूज करो यार, बस यही कहना है। तो अरुण से क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, याग्निक से यांगयाप दर्रा, और बम से बोमडीला दर्रा, और डिफ्यूज से डिफू दर्रा। यहाँ पे हो गया ना दोस्तों। बम देख लीजिए, जबरदस्त वाला बम मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, फट गया तो सारे काम चौपट हो जाएंगे इससे। तो ध्यान रखिए दोस्तों, <laughs> मजाक कर रहे थे दोस्तों। हाँ, तो यहाँ पर ध्यान रखिए कि यहाँ पर क्या है, Trick है हमारी अरुण याग्निक बम डिफ्यूज करो। अरे दोस्तों अगर अगर याद नहीं हुआ हो तो आप बताइए, आपको याद हो गया होगा दोस्तों, और याद नहीं हुआ तो दो बार वीडियो को देख लीजिए, आप लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे, और मेरे हिसाब से आप एक ही बार में याद कर लेंगे, इतना मुझे भरोसा है आप पर, ठीक है दोस्तों। वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो ना तो लाइक शेयर कर लीजिए दोस्तों, लाइक और शेयर तो बनता है ना, और वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके भी बता दीजिए यार कैसी लगी, ठीक है दोस्तों। कभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो बताइएगा, कमेंट करके बता दीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ नए जोश के साथ। तो जय हिंद।